बायक और टाटा एसी कार की आमने सामने की टकर में एक व्यक्ति की मौत हो गई और एक अन्य व्यक्ति गंभी रूप से खाया लो गई यह दुखत गटना रहवार सुबा करिशारे नौ वजे क्रांति प्रकंट के ओपल चंद जंगल के कैलासपूर मोर से सटे इलाके में घटी इस्थाने लोगों से मिली जानकारी के अनूसारे टाटा एसी कार ओदलाबाडी की ओर से सिलिगुरी की ओर जा रही थी तब एक रांति ब्लॉक के उत्री मजग्राम मौजा के गिलत पाड़ा इलाके से दो बाइक में सवार होकर ओदलाबाडी की ओर जा रहे थे तबी कार और बाइक में टकर हो जाती है इस दरदना खटना में दोनों ही बाइक सवरव्यक्ति गंबी रूप से खायल हो जाते हैं इस्ताने लोगों ने गंबी रूप से खायल व्यक्ति को पहले उदलाबाडे अस्पतार पहुँचाया वहाँ द्यूटी में टैना डॉक्टर की दोवारा उसे मृत्य खोसित कर जाता है पुलिस सुत्रों से मिले जानकारी के अनुसार मृत्य व्यक्ति का नाम संजे रोजिनके उम्रे 24 वर्षी घाल व्यक्ति का नाम सुजे रोजिनके उम्रे 22 वर्षी होने की जानकारी मिली है दोनों व्यक्ति का घर क्रांती ब्लोक में है गबी रूप से घाल व्यक्ति को सिली गुरी केक नीजे स्कुतार में भर्ती कराया गया जहां उनका इराद चल रहा है घाल व्यक्ति के परिवार से मिली जानकारी के अनुसार गबी रूप से घाल युवक की साधी अगले महीने की सप्ता में तैं हुई है इससे पहले दर्दनार सरक दुरगटना में घायल होने से युवक का परिवार काफी चिंती थे इसी बीच सुष्रा पा कर मारबजर थाने की पुलीस मौके पर पहुंसती है पुलीस दुरगटना गृस्त बाईक और वाहन को जटक कर मारबजर थाना ले जाती है मार्बजा थानी की पुलिस हाथ से किजांच में जुट गई है सौ को पोस्ट मरंग के लिए जर्पैगुरी सादर एस्पिताल भेज दे जाने की बात पुलिस की ओर से बताई गई है संजेर रोय की मौत से उत्री मद्यगरा में शोक का माहुल चाया हुआ है